News 24 Today's Chanakya analysis. Karnataka की तस्वीर क्या है? Congress 120 सीटें, 113 है बहुमत का आंकड़ा, 113 से बड़े कंफर्टेबल मार्जिन के साथ 120 पर आती हुई Congress. BJP ट्रिपल फिगर्स में नहीं जा रही है, ढाई का आंकड़ा नहीं पार कर पाई है, 92 सीटें। और JDS जिसका अभी हम जिक्र कर रहे थे, 37 सीटें पिछली बार जीती थी, किंग मेकर की भूमिका में थी, 12 सीटों पर सिमटती हुई, और इसका क्या साफ फायदा Congress को मिलता दिखाई दे रहा है, अन्य के खाते में कुछ नहीं आता दिख रहा है। तो 120 सीटें, और यहां पर फिर मैं एरर मार्जिन की बात अंडरलाइन करना चाहूंगा, प्लस माइनस 11, तो 109 सीटें, कम से कम 109, यानी कि बहुमत के आंकड़े से 4 दूर, और ज्यादा से ज्यादा 131 सीट भी छू सकती है Congress पार्टी। BJP ज्यादा से ज्यादा 103, अपने पिछली बार के आंकड़े से एक सीट कम, और कम से कम 81 सीटों पर भी जा सकती है, 80 के नजदीक भी BJP सिमटती दिखाई दे सकती है। और JDS 12 सीटों पर है, वो ज्यादा से ज्यादा अगर ऊपर भी जाती है तो वो 20 का आंकड़ा होगा। और वहां पर अब क्या हम थोड़ा फर्मली ये बात कह सकते हैं कि JDS का बुरा प्रदर्शन Congress को फायदा करता दिखाई दे रहा है, लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं अभय मेरी सुई इस बात पर अटकी हुई है कि 3% का अंतर पर सीटों में यहां पर 28 सीटों का अंतर दिख रहा है।
देखिए, जब जिस चुनाव का हवाला दे के आप अपनी बात कह रहे हैं, उस वक्त जनता दल सेकुलर ने अच्छा प्रदर्शन किया था।
हम्म हम्म
यहां पर जो बात निकल के आ रही है, नई बात यह है कि जनता दल सेकुलर की हालत खराब है।
हम्म
उस हालत में Congress का जो सीटों का कन्वर्जन रेट है वो बढ़ जाता है।
हम्म हम्म हम्म
जो पहले खराब था कन्वर्जन रेट, वो कन्वर्जन रेट यहां पे अच्छा हो जाता है। 3% वोटों के अंतराल से वो Congress को 120 सीटें दे रहे हैं, जो कि पिछले चुनाव के परिप्रेक्ष्य में देखें तो कम मिलनी चाहिए थी सीटें।
हम्म हम्म
इसका मतलब यह है कि जो Congress के लिए फोर्स मल्टीप्लायर है वो जनता दल सेकुलर का खराब प्रदर्शन है, वो साफ तौर पर दिखाई पड़ रहा है।
हम्म हम्म तो ये यहां पर, और ये अपने आप में त्रिशंकु विधानसभा की बड़ी आशंकाएं, और जी सीधा स्पष्ट बहुमत नहीं मिलता है, ये Karnataka की जनता, ये जो उनके मन की बात सामने आ रही है, स्पष्ट बहुमत।
कोई चांस नहीं है त्रिशंकु विधानसभा का।
देखिए, मैं इस बात से एग्री करता था कि क्लियर मेजॉरिटी आएगी, और मैं इस बात से भी एग्री करता था कि Congress की आएगी, लेकिन मैं as a principle elections predict नहीं करता हूँ, मैं ट्रेंड्स के बारे में लिखता हूँ। और ट्रेंड्स के बारे में मैंने आपको बार बार कहा, मैंने अभय को भी बताया कि इतने प्रखर तरीके से वोटर को मैंने Congress के पक्ष में बोलते हुए पहली बार 2014 के बाद सुना किसी भी स्टेट इलेक्शन में, क्योंकि हिमाचल में गया नहीं था, तो यहाँ पर पहली बार मैंने सुना, जैसे कि गुजरात में सुना था जो इससे पहले वाला इलेक्शन था, जहाँ राहुल गांधी ने व्यापक तौर पे कैंपेन किया था, जहाँ Congress नहीं जीत सकी थी, लेकिन उसका प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा था। तो यहाँ पर कर्नाटक में पहली बार मुझे लोग मिले जो बोले इस बात को, और उसमें जो मेरी अपना व्यक्तिगत आकलन है कि उसमें एक महंगाई बड़ा मुद्दा था जनता के लिए, और दूसरा उसकी जो आइडेंटिटी थी, उनकी जो अपनी अस्तित्व की जो बात थी, वो एक बड़ा मुद्दा था, और तीसरा एक बड़ा मुद्दा था भ्रष्टाचार का। वो
जो हमारा आकलन भी कह रहा है,
भ्रष्टाचार को और महंगाई को हमको मिला के देखना चाहिए, क्योंकि हाँ उसमें ये तिहरी मार है, इससे triple whammy on the people of that state.
और उसमें बेरोजगारी का पुट भी आ जाता है।
और इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात निकल के आती है कि कोई भी क्षेत्रीय स्तर पर भारतीय जनता पार्टी के पास रीअश्योरिंग चेहरा नहीं था, जो ऐसा व्यक्ति हो जिसके who people thought has a safe pair of hands, जहां पर हम अपना मुस्तकबिल सौंप सकते हैं। ऐसा कोई नेता भारतीय जनता पार्टी के खेमे में नहीं था।
तो
पर
दो बातें कहूंगा।
प्रधानमंत्री मोदी, एक मिनट सुकेश, प्रधानमंत्री मोदी अपने व्यक्तिगत करिश्मा के बावजूद जो लोकल स्थानीय लेवल पर एंटी इनकम्बेंसी थी और ये भ्रष्टाचार का आरोप, क्या हम अब ये कह सकते हैं, क्योंकि हमारा आंकड़ा कहता है 40% लोगों ने भ्रष्टाचार के मुद्दे पर अपना मन बनाया वोट देने के लिए, तो क्या वो चस्पा हो गया था BJP पर और उसे नहीं दूर कर पाए और इसीलिए ये स्पष्ट बहुमत, मैं पूर्ण बहुमत नहीं, उस शब्द का भी गलत इस्तेमाल होता है, वो 2/3 बहुमत होता है, स्पष्ट बहुमत मिलता दिख रहा है यहां पर Congress को।
देखिए, मैं पहले से कह रहा हूं, जो अर्ली मूवर एडवांटेज होता है, Congress ने वो एडवांटेज लेने की कोशिश की थी। प्रधानमंत्री ने उस खाई को पाटने की कोशिश की, लेकिन प्रधानमंत्री हर मर्ज की दवा नहीं हो सकते कि आप कैसा भी परफॉर्म करो और प्रधानमंत्री आपको उससे निकाल कर ले जाए। ये चुनाव इस बात की तरफ इशारा करता है। जो पॉजिटिव टेक अवेज हैं BJP के लिए वो ये है कि बहुत हम लोग सुना करते थे पहले जब लाल कृष्ण आडवाणी, अटल बिहारी वाजपेयी का पीरियड था कि देश की राजनीति को BJP ने बाईपोलर पॉलिटी में तब्दील कर दिया।
ये जो नतीजे हैं, अगर इस रुझान को सही माने, जो कह दे कि एग्जैक्ट पोल नहीं है, एग्जिट पोल है, बार बार ये बताना पड़ेगा, अगर इसको सही माने तो इसका एनालिसिस कुछ इस तरीके से कर सकते हैं कि Karnataka की पॉलिटिक्स को BJP ने बाइपोलर पॉलिटी में तब्दील कर दिया है। उसका जो लिंगायत वोट बैंक था जिसके इर्द गिर्द उसकी कल्पना की जाती थी, उसने अपने विंग्स फैलाए हैं, चाहे वो कालीगा में विंग्स हो, चाहे एससी वोटर्स में हो, एसटी वोटर्स में हो, ओबीसी समाज में हो। तो एक जो पहले कहा जाता था BJP के बारे में हिंदी बेल्ट के इलाके में कि वो बनियों की पार्टी है, ब्राह्मणों की पार्टी है, सवर्णों की पार्टी है, लेकिन बाद में उसको बढ़ाया, अपने विंग्स फैलाए। तो उसी तरीके से BJP ने,
पर उसे लिमिट भी कर दिया क्या, जो विनोद भी कह रहे थे सनातन बनाम सामाजिक न्याय में जो ये तब्दील हुआ, over play of Hindutva card क्या बैकफायर भी करता दिख रहा है?
देखिए ये कई बार बैकफायर करेगा और मुझे लगता है कि आने वाले चुनाव में Karnataka में अगर JDS इस तरीके से डेसिमेट हो गई है, अगर वो वापसी नहीं कर पाती है, तो ये Karnataka की पॉलिटिक्स जो है, आपको एक बात याद करा दूं, बेल्लारी ब्रदर्स बहुत चर्चा होती थी, वो इस बार फिर से चुनाव मैदान में थे, उनको भी उनकी पार्टी बनी, बहुत धनाढ्य आदमी है, बहुत स्ट्रांग माने जाते हैं, एक ज़माने में BJP से बड़े अच्छे ताल्लुकात भी उनके बताए जाते थे, उन सबको ठेंगा दिखा दिया है Karnataka की जनता ने।
पार्टी बनाई अपनी।
तो क्या ये राजनीति बाइपोलर पॉलिटी में तब्दील हो रही है? क्या एक नई लीडरशिप BJP की तरफ से वहां इमर्ज कर रही है जो BJP को फर्म फुटिंग देगी वहां पे?
पर BJP को अंदर खान नहीं, वो तो
BJP के लिए एक नया ग्राउंड है BJP के
नहीं,
फ्यूचर की बात हो गई।
लिए, जो 113 की संख्या कभी नहीं पा पाई,
BJP नहीं सुकेश, BJP को अपने गिरेबान में भी क्या झांकने की जरूरत है कि यहां पर स्थानीय नेताओं में अंतरकलह, 47 नेताओं का छोड़ देना, एक बहुत ही नॉन परफॉर्मिंग एक मुख्यमंत्री, उसको हेल्म पर रखना, ये BJP की तरफ से इस तरह की रणनीति या ये एक आदमी के नाम पर पूरा चुनाव खड़ा कर देना, ये नहीं होता दिखता है।
कभी नहीं हुआ आज तक BJP में। ये लेट स्टार्ट इसलिए मैं कहता हूं BJP की तरफ से कि बोम्मई जो उनके पॉपुलर चेहरे नहीं हैं, जो सबसे उनके मजबूत विकेट थे वो वृद्ध हो चुके हैं, तो उनके इर्द गिर्द चुनाव नहीं हो सकता था।
हाँ।
तो क्या BJP इसके बाद एक नई लीडरशिप को तैयार करके वहां आगे बढ़ेगी और इन चुनावों से कुछ सबक लेकर अभी चूंकि सारे समाज के सभी वर्गों में वो पैठ बनाना चाहती है, क्या ये रिजल्ट, क्या ये चुनाव उनको ये स्थिति पैदा करेगा उनके लिए कि वो बाकी राज्यों की तरह यहां भी अपना फैलाव कर सकें? ये
और ये अपने आप में एक कड़ी
मैं
एक टेक अवे हो सकता है।
भी है। 2001 सर मैं आ रहा हूं, एक सेकंड, 2024 के चुनाव की एक कड़ी भी है ये, उस पर मैं आता हूं।
यार सुकेश से मैं थोड़ा डिसएग्री करता हूँ।
लेकिन राजीव, जो हम आंकड़े दिखा रहे हैं, 120 Congress, BJP 92, JDS 12, 3% का अंतर वोट प्रतिशत में Congress और BJP के बीच। तो क्या अब यह कहना ठीक होगा कि दरअसल इस चुनाव में BJP